हाय एवरीवन, तो काफ़ी बच्चे बोल रहे थे कि भाई प्रीवियस ईयर का आप हर एग्ज़ाम में पेपर डिस्कस करते हो तो बीएमई का क्यों नहीं कर रहे हो। तो लो भाई बीएमई का भी डिस्कस कर लेते हैं। देखो बीएमई ज़्यादा दिक्कत देगा नहीं, बट तब भी अगर किसी को नीडेड है तो देख सकता है, ठीक है। बट इंपॉर्टेंट क्या है, मैंने आपको पहले ही बता दिया भाई, top 5 important questions करना इंपॉर्टेंट है सबसे पहले। एंड दूसरी चीज़ क्या इंपॉर्टेंट है यार, दूसरी चीज़ इंपॉर्टेंट है कि जो मैं एक वीडियो बनाई है मैंने जिसके अंदर 20-25 क्वेश्चन डिस्कस किए होंगे, हालांकि कम ही किए, इतने ही है लगभग, तो वो आप चेक कर लेना, ठीक है। ये दोनों काम टॉप इंपॉर्टेंट कंप्लीट कर देगा। Then उसके बाद भाई देखो प्रीवियस ईयर तो एटलीस्ट आपको एक या दो तो देखने ही पड़ेंगे, है ना। तो जो मैं बता रहा हूँ उसको ध्यान से सुन लेना। एंड क्योंकि हर एक प्रीवियस ईयर में कुछ कुछ यूनिक क्वेश्चंस आपको मिलते हैं तो सिंपल ही रहेंगे, बट आप अगर देखोगे नहीं, अगर आपको पता नहीं होगा तो उसके बारे में आप लिख नहीं पाओगे। तो वीडियो को ध्यान से देखना, ज़्यादा बड़ा नहीं करेंगे, शॉर्ट सिंपल वे में सारे क्वेश्चन डिस्कस कर देंगे, सो that कि आपको भी एग्जाम्स के अंदर कोई प्रॉब्लम नहीं आए, ठीक है। सिंपल, ओके। तो वही सिंपल नोट्स आपके सामने है, 8 क्वेश्चन है, 5 करने हैं, ये नहीं बताऊंगा अब मैं। अब मैं सीधा आगे बढ़ता हूँ। देखो यहाँ पे क्या है, मैकेनिकल प्रॉपर्टीज़ true Engineer के इंपॉर्टेंट वीडियो के अंदर डिस्कस है, प्लस top 5 important के अंदर भी डिस्कस है, ठीक है। तो भाई ये पहला क्वेश्चन ही वहीं से आ गया, कोई प्रॉब्लम होनी नहीं है, ठीक है। मैकेनिकल प्रॉपर्टीज़ बतानी है, ओके, कोई भी 3 एग्जाम्पल देने हैं, ठीक है। तो ये कर लोगे, कमेंट सेक्शन में बताना, हाँ भैया कर लेंगे, इस तरीके के क्वेश्चन आएंगे तो कर लेंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली है ना। सिंपल है, किसी को लग रहा है कि टफ है ये, नहीं है। टॉप 5 के अंदर भी डिस्कस किया, इंपॉर्टेंट के अंदर, एंड जो सब्जेक्ट आपका पूरा सब्जेक्ट इंपॉर्टेंट है उसके अंदर भी डिस्कस किया, मतलब एक वीडियो के अंदर या फिर Unit Wise कह सकते हो, उसके अंदर भी डिस्कस किया गया क्वेश्चन है। ईजी सिंपल, आगे बढ़ते हैं। इसका जो सेकंड है वो भैया थोड़ा सा, थोड़ा सा किसके ऊपर आ गया, थोड़ा सा आगे भाई न्यूमेरिकल के ऊपर, ठीक है। पार्ट 2 कह सकते हैं यहाँ पे आप। यहाँ पे आपको कुछ कुछ डेटा गिवन है, आपको फाइंड करना है विस्कोसिटी, ठीक है। तो ये उसी बंदे को बनेगा जिसने थोड़ी सी अच्छे से पढ़ रखा होगा, फॉर्मूला वार्मूला जिसको याद होगा, है ना। बट देखो अपने को एक बहुत बड़ा एडवांटेज रहता है पेपर के अंदर कि 8 में से 5 करने हैं, ठीक है। तो अगर आप इस बात को लेके सहमत हो तो आपके काम बाकी वाले आसान हो जाते हैं। बट देखो इस पेपर की खास बात यह है कि इसमें मैक्सिमम क्या है, न्यूमेरिकल्स, दिख रहे हो। देखो मैं वो बेसिक पेपर नहीं डिस्कस करूंगा जो जिसमें मैंने इंपॉर्टेंट बताए हैं, जो true Engineer के वीडियो के अंदर डले हुए इंपॉर्टेंट, बस वही पेपर छाप के आपके सामने दिखा दूंगा। नहीं भाई, जैसा पेपर एग्जैक्ट आता है, जो अच्छा पेपर है, जो पेपर बच्चों को टफ लगा है, उसी पर डिस्कस करना ही कुछ एडवांटेज मिलती बच्चों को। अदरवाइज़ जो मैंने इंपॉर्टेंट बताया, मैं चाहूँ वही पेपर निकाल के वही पेपर डाउनलोड करवा के आपको बता दूँ कि भाई ये पेपर है, ये सब true Engineer का आया वहाँ पे, तो वो बत-, मतलब नहीं बनता, ठीक है। आ जाए आपके पेपर में तो बहुत ही बढ़िया, आपने पढ़ रखा है जो हमने बता रखा है वहाँ से, तो बहुत ही अच्छी चीज़ होगी। बट वहाँ से आपको क्या फ़ायदा मिला, क्या ही फ़ायदा है। मतलब नॉर्मली आप चाहो वही वीडियो देख लो मेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की बात वही बनेगी, या पेपर देख लो बात वही बनेगी। बट अब अपन पेपर डिस्कस कर रहे हैं तो इसमें कुछ नए क्वेश्चंस देखेंगे, कुछ जो ऐसी चीज़ें देखेंगे जो कि पेपर में आ सकती हैं, ठीक है। तो वही काम का है जो कि अच्छा पेपर हो, मीडियम पेपर हो, है ना, तो वो काम करेगा। तो ये सबसे बड़ी एक एडवांटेज है कि आठ में से आपको पाँच करने हैं, है ना। आपके पास ऑप्शन है, बट आप यहाँ पे जितने भी क्वेश्चन देख रहे हो, पार्ट ए सिंपल है, पार्ट बी न्यूमेरिकल है, पार्ट ए थ्योरी है, part B numerical, theory numerical. यहाँ पे देखो, है ना, ऐसा क्यों हो रहा है भैया? ऐसा इसीलिए हो रहा है कि पेपर को थोड़ा सा अच्छे लेवल पे बनाया गया है, है ना। बट यहाँ पे बस इतने ही क्वेश्चंस में देख रखा है, ठीक है। अब बच्चे जो हैं, बच्चे जो हैं शुरू का पेपर अच्छे से पढ़ते हैं और लास्ट में जाते नहीं हैं। तो यहाँ पे एक बहुत अच्छी सीख क्या मिली है, अगर किसी को न्यूमेरिकल में कोई बंदा फंस जाता है, कोई बंदे को न्यूमेरिकल नहीं आते हैं, तो भाई पहले पूरा पेपर एनालाइज करो, पहले ये मत करो, ये मत करो, नहीं मान लो चलो ए ऑप्शन तो आपको हर एक चीज़ का आता ही होगा, ठीक है, but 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 B option नहीं आता होगा, है ना। तो जब बी ऑप्शन नहीं आएगा तो क्या आप पूरा क्वेश्चन अटैम्प्ट कर पाओगे फोर्टीन मार्क्स के लिए? नहीं कर पाओगे, सिर्फ सेवन मार्क्स ले सकते हो। तो फ़ायदा क्या है? फ़ायदा ये है कि पेपर को पीछे से भी पढ़ लेना कभी-कभी फ़ायदेमंद कहलाता है। क्वेश्चन नंबर एट से भी देख लोगे तो कोई लॉस नहीं होने वाला। तो ये पेपर हमें यही सिखाता है कि भैया अगर आपके न्यूमेरिकल्स में आपकी कमांड नहीं है, अगर आपसे न्यूमेरिकल सॉल्व नहीं होते हैं, अगर आपने न्यूमेरिकल की प्रैक्टिस नहीं करी है, so on that case you have to solve the paper at any position, ठीक है। आप चाहो तो लास्ट पेज से कर लो, ओके, या थर्ड पेज से कर लो, या कोई से पेज से कर लो, फ़र्क नहीं पड़ता। अपने को क्वेश्चंस सॉल्व करने हैं, नंबर ऑफ़ क्वेश्चन सही करने हैं एंड बात ख़त्म होती है। तो यहाँ पे भैया अपन फर्स्ट से भी कर सकते थे, एट्थ से भी कर सकते हैं, ओके। अब बात करते हैं एट्थ नंबर के क्वेश्चन की। सिंपल चीज़ है, टाइप्स ऑफ फ्लूइड पूछा गया, एनी टू लिखना है, ठीक है, माइक्रोमीटर लिख सकते हो, है ना, ये सब चीज़ें मेरे ख्याल से लिख सकते हो, कास्टिंग डिफेक्ट्स वगैरह तो ठीक है, ओके। दो अगर मैं बात करूँ तो एक तो टाइप्स ऑफ फ्लूइड ईजी है, एक माइक्रोमीटर ईजी है, जो बच्चों ने पढ़ रखा होगा, ओके। अगर किसी को नहीं पता है तो एक बार देख लेना, ठीक है, सिंपल चीज़ है। एंड तो यहाँ पे आपका क्वेश्चन एट्थ पूरा फोर्टीन नंबर के लिए सॉल्व हो जाता है, समझ रहे हो। उल्टा पढ़ने में भी कभी-कभी फ़ायदा है भाई, ओके। जिस तरीके से मेंशन है चीज़ें उस तरीके से अगर आप नहीं भी पढ़ोगे, जैसे फर्स्ट से स्टार्ट करना कहीं नहीं लिखा, ठीक है, आप एट से भी स्टार्ट कर सकते हो, ओके। अब मैं बात करता हूँ सेवन्थ नंबर की क्वेश्चन पे। सेवन्थ का तो आपका पूरा इंपॉर्टेंट वाला है यार, टू स्ट्रोक पेट्रोल इंजन। मैंने आपको बताया टू स्ट्रोक या फोर स्ट्रोक, डीजल और पेट्रोल इंजन दोनों पेपर के अंदर आता है, ज़्यादा टू स्ट्रोक आता है, तो ये टू स्ट्रोक आया हुआ है, ठीक है, ख़त्म। फिर थर्मोडायनेमिक सिस्टम मैंने बताया था आइसोलेश आइसोलेटेड हो सकता है, ओपन और क्लोज सिस्टम हो सकता है। बहुत ही simple question. Seven seven fourteen marks यहाँ से, मतलब एक क्वेश्चन कंप्लीट ये, दूसरा कंप्लीट क्वेश्चन ये, कोई बड़ी चीज़ दिक्कत परेशानी किसी को नहीं हुई होगी, ठीक है।
स्टीम जनरेटर्स डिस्कस किया गया इंपॉर्टेंट के अंदर, एक ये चीज़ आ गई। यहाँ पे पास्कल लॉ के ऊपर और बर्नौलीज के ऊपर ये भी डिस्कस किया गया इंपॉर्टेंट के अंदर, तो ये भी आपको पता चल गया होगा। कहीं पे दिक्कत दिख रही है यहाँ पे? नहीं दिख रही है। तो बच्चों को क्या प्रॉब्लम आई, मैक्सिमम बच्चों ने क्या किया भैया, फर्स्ट क्वेश्चन से स्टार्ट करना सही लगा उनको। देखो तुम्हें न्यूमेरिकल बनता है तो तुम करो, बट मैक्सिमम बच्चों की अगर मैं बात करूं उनकी न्यूमेरिकल में कमांड नहीं है, है ना। और जिसकी कमांड है भाई बहुत ही अच्छी चीज़ है, तुम्हें आता है सॉल्व करना, तुम कर सकते हो तो वेल एंड गुड होगा, उससे अच्छा कोई बेटर चीज़ है नहीं, ठीक है। बट अगर नहीं बन रहा है क्वेश्चन पेपर के अंदर न्यूमेरिकल, तो आप ऐसे क्वेश्चन ढूंढो जो आपको बनते हों, ठीक है। पेपर एनालाइज करो सबसे पहले, दस मिनट शुरू या पाँच मिनट शुरू के पेपर देख लो पहले कौन कौन से क्वेश्चन आपसे बन रहे हैं। तो ये बन रहा है, ये बन रहा है, ये पूरा बन रहा है, तो यहाँ से तीन फुल मार्क्स फोर्टीन के लिए आपके लिए बन ही रहे हैं पेपर, ठीक है। ओके, अब बच रहे हैं दो क्वेश्चन सॉल्व करना, दो आप कोई से भी कर सकते हो जो आपको बन रहे हो, है ना। नेक्स्ट की बात करते हैं। देखो ये यहाँ पे क्या आ गया रेसिप्रोकेटिंग पंप, दूसरा क्या आ गया कार्नोट साइकिल के ऊपर पीवी और टीएस का डायग्राम, सिंपल चीज़ है, बहुत ही सिंपल चीज़ है। ओके, तो ये तो समझ गए होंगे। देन उसके बाद अगर मैं बात करता हूँ यहाँ पे आपको various method to use temperature, देखो ये यूनिट्स के अंदर मैंने डिस्कस किया गया, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कौन कौन सी चीज़ें हैं जिससे अपन टेम्परेचर को वो कर सकते हैं, मेज़र कर सकते हैं, उसके बारे में एक के बारे में अच्छे से डिटेलिंग करनी है। ये मैं ऑलरेडी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के अंदर बता चुका हूँ, ठीक है। तो ये define welding, classify welding process, simple welding, ये आपका प्रैक्टिकल का भी क्वेश्चन होता है, ठीक है। अगर आप प्रैक्टिकल इसमें करते हो तो bme के अंदर आपको ये प्रैक्टिकल क्वेश्चन के अंदर भी मिलता है। तो अपन ने क्या सीखा भाई इस पेपर से, इस पेपर से हमने ये सीखा कि ये हो गया, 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 पूरे पाँच हो गए लास्ट के। किसी बंदे को शुरू के बन रहे हो, किसी बंदे को शुरू से कीड़ा काट रहा हो कि हम शुरू के ही करेंगे, तो भाई एक इंपॉर्टेंट टॉपिक जो है वो है ड्रिलिंग मशीन, ठीक है, जो मैं बताना भूल गया। एक बच्चे ने कमेंट किया है तो भाई बहुत ही प्यारा लगा उसका कमेंट मेरे को। यहाँ पे भाई ड्रिलिंग मशीन, ठीक है, तो इसको पढ़ लेना, ओके, इंपॉर्टेंट है, मेरी मिस्टेक हो गई, मेरे से छूट गया, इसीलिए कहता हूँ कि वीडियो एकदम स्टार्टिंग से लेकर एंड तक जरूर देखा करो, कुछ ना कुछ हर एक वीडियो में न्यू रहेगा ही रहेगा। ओके, तो ड्रिलिंग मशीन कर लेना। बाकी देखो सब चीज़ सिंपल ही है इसमें, पार्ट वन सिंपल है, part one part one simple है, कोई बड़ी चीज़ नहीं। पार्ट टू के अंदर एक एक न्यूमेरिकल दे दिया है, हालांकि न्यूमेरिकल भी बहुत सिंपल है अगर तरीके से अगर किसी बंदे ने पढ़ रखा है तो, बट अगर बाई चांस आपके पास समय नहीं है या फिर आपको आलस आ रहा है पढ़ने में, तो बाकी रिमेनिंग क्वेश्चन पाँच ही करने ना अपने को, आठ तो करने नहीं है। शुरू के तीन स्किप भी कर दिया, फिर जो आपसे नहीं बना वो आपने स्किप भी कर दिया, बाकी बना लो, काम ख़त्म होता है, ठीक है। तो फिलहाल मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। I hope आपको इस वीडियो से भी कुछ नया सीखने को मिला होगा कि हमेशा स्टार्ट पहले क्वेश्चन से ज़रूरी नहीं है कि करना, जहाँ से बन रहा है क्वेश्चन पहले पेपर पूरा पढ़ो एंड वहाँ से क्वेश्चन देख लो। ओके, तो फिलहाल मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, बाय।